Welcome to next exam. आज है 20 दिसंबर 2022 और 20 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से मुक्त हुआ था, इसलिए हर साल 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। अच्छा, एक तो ये है गोवा मुक्ति दिवस, एक होता है गोवा स्थापना दिवस। गोवा स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? गोवा स्थापना दिवस 23 मई को मनाया जाता है। दोनों आपको याद रखने हैं। अब बात गोवा की है तो गोवा में मोलम नेशनल पार्क है, इसे भगवान महावीर नेशनल पार्क कहते हैं। कोटेगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। गोवा में डॉक्टर सलीम अली पक्षी विहार है। अच्छा, पहला एल्कोहल म्यूजियम गोवा में खुला था, पहला एल्कोहल म्यूजियम गोवा में खुला और रेबीज मुक्त घोषित होने वाला पहला राज्य गोवा बना था। अब मैं आपको बताता हूं, 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया गया और 1 दिसंबर को ही बीएसएफ का अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया गया। अच्छा, 2 दिसंबर को ही गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी मनाया गया। 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया। 6 दिसंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 66वीं पुण्यतिथि मनाई गई। 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया गया। 8 दिसंबर को सार्क चार्टर दिवस मनाया गया। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस, नरसंहार की रोकथाम और पीड़ितों के स्मरणोत्सव का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया।
11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और यूनिसेफ दिवस मनाया गया। 12 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया गया। 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया। 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया और 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस और अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया गया। तो दिसंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने तीसरी बार नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जीता है? तो अभी अपने देश भारत ने बांग्लादेश को हराकर नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और भारत ने लगातार तीसरी बार ये नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जीता है। इस बार बांग्लादेश को हराकर जीता और इस बार के नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी अपने देश भारत ने की। अच्छा, अगला जो नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप होगा वो कहां पे होगा? अगला 2023 में होगा और पाकिस्तान में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख समिति का तिरसठवां सत्र कहां शुरू हुआ है? तो भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख समिति का तिरसठवां सत्र लखनऊ में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, लखनऊ, तो लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। और इस सत्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार दया शंकर सिंह ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक बुक, और इस बुक का नाम है the light we carry overcoming in uncertain times नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है मिशेल ओबामा ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा की वाइफ हैं मिशेल ओबामा, इन्होंने ही ये बुक लिखी है the light we carry overcoming in uncertain times. अच्छा, बुक की बात है तो अभी मानसी गुलाटी ने अपनी पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा का विमोचन किया।
Nal Nada until we meet again नामक पुस्तक गौतम बोरा ने लिखी है। विनिंग the inner battle नामक पुस्तक सेन वॉटसन ने लिखी। फ्रांसीसी लेखक रेने नाबा ने अपनी नई पुस्तक निक्लोराइजेशन ऑफ एशिया का विमोचन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लियो बराडकर किस देश के दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए? तो लियो बराडकर ये आयरलैंड के दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं लियो बराडकर, ये भारतीय मूल के हैं और ये दूसरी बार आयरलैंड के प्रधानमंत्री चुने गए। अच्छा, अभी डेनमार्क की फिर से प्रधानमंत्री चुनी गई हैं मेटे फ्रेडरिक्सन। दीना बोलुआर्टे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। कासिम जोमार्ट टोकायब को कजाकिस्तान का फिर से राष्ट्रपति चुना गया। स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति नताशा पर्क मुसर चुनी गई। इजरायल के नए प्रधानमंत्री बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू और Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है? तो अभी सरगम कौशल ने मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं सरगम कौशल, इन्होंने लास वेगास में आयोजित मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है। इनका नाम आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने खाना बदोश समुदायों के लिए विकास बोर्ड की स्थापना की है? तो अभी कर्नाटक सरकार ने खाना बदोश समुदायों के लिए विकास बोर्ड की स्थापना की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, माइंड में क्लिक किया होगा, खाना बदोश समुदाय क्या होता है? ऐसे समुदाय जो खाने की तलाश में अपने स्थान को बदलते रहते हैं, कभी एक जगह रहते हैं, कभी फिर दूसरी जगह रहते हैं, जहां उनको खाना मिलता है वहीं पर रहने लगते हैं जाके। तो ऐसे समुदायों को खाना बदोश समुदाय कहते हैं। इनके विकास के लिए विकास बोर्ड की स्थापना कर्नाटक सरकार ने की है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बैंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने नौकरियों के लिए एक नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित कौशल पोर्टल तैयार किया है। कर्नाटक ने तीन ट्रांसजेंडर सरकारी स्कूल शिक्षक के रूप में चुने गए हैं। देश में सबसे अधिक स्थापित ग्रिड इंटरैक्टिव अक्षय ऊर्जा क्षमता कर्नाटक में है। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को बेंगलुरु में हरी झंडी दिखाई गई। प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में केम्पेगौड़ा के 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। कर्नाटक सरकार ने स्कूली छात्रों के लिए प्रतिदिन 10 मिनट का योग अनिवार्य किया है। अच्छा, कर्नाटक में दो डांस फेमस हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। कर्नाटक में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सुशासन सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया है? तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने अभी सुशासन सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, सुशासन सप्ताह सुन के कुछ याद आता है? सुशासन दिवस यानी कि गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर गुड गवर्नेंस डे यानी कि सुशासन दिवस मनाया जाता है। तो सुशासन सप्ताह इसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजविंदर सिंह भट्टी को किस राज्य के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया? तो राजविंदर सिंह भट्टी ये बिहार के नए डीजीपी अपॉइंट हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी राजविंदर सिंह भट्टी और ये अब बिहार के नए डीजीपी अपॉइंट हो गए हैं। अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के सारण में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया। बिहार सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैक डे शुरू करने का फैसला किया है। बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया है। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में कौन शीर्ष पर रहा है? तो वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। चाइना फर्स्ट पे है, अमेरिका सेकंड पे है और अब अपना देश भारत थर्ड पे पहुंच गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पढ़ने को बढ़ावा देने के लिए फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना शुरू की है? तो अभी तमिलनाडु ने पढ़ने को बढ़ावा देने के लिए फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
इस योजना के तहत ऐसे लोगों को बुक्स दी जाएँगी जिनकी बुक्स तक पहुँच नहीं है। जैसे सपोज़ किसी का एक्सीडेंट हो गया, वो हॉस्पिटल में है, तो उसको बुक्स की अगर नीड है तो फ्रेंड्स ऑफ़ लाइब्रेरी योजना के तहत उसको बुक्स दी जाएँगी। ऐसे लोग जिनकी इकोनॉमिकल कंडीशन बहुत खराब है, वो बुक्स को परचेज नहीं कर सकते, उनको भी फ्रेंड्स ऑफ़ लाइब्रेरी योजना के तहत बुक्स दी जाएँगी। तो ये फ्रेंड्स ऑफ़ लाइब्रेरी योजना ये तमिलनाडु ने शुरू की है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अच्छा, अभी तमिलनाडु में कार्तिगई दीपम रथ उत्सव आयोजित किया गया। तमिलनाडु के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया। तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। और तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस शहर में गृह प्रवेश कार्यक्रम का शुभारंभ किया? तो अभी अगरतला में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और ग्रामीण के तहत गृह प्रवेश कार्यक्रम का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे पेटा इंडिया के पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के लिए चुना गया है? पेटा यानी कि people for the ethical treatment of animal, ये जानवरों के हितों के लिए काम करने वाली एक संस्था है पेटा। तो पेटा इंडिया के पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के रूप में सोनाक्षी सिन्हा को चुना गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पेटा इंडिया क्या करता है? ऐसे कोई व्यक्ति जो जानवरों के हितों के लिए पूरी साल काम करते हैं उनको पर्सन ऑफ द ईयर चुनता है। तो इस बार सोनाक्षी सिन्हा को पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की महिला हॉकी टीम ने F I H Nations Cup जीता है? तो अभी अपने देश भारत की महिला हॉकी टीम ने F I H Nations Cup जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप 2022 में किसे गोल्डन बॉल अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो लियोनल मेसी को फीफा वर्ल्ड कप 2022 में गोल्डन बॉल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और गोल्डन बूट से किसे सम्मानित किया गया है? किलियन एम्बाप्पे को। अच्छा, इस बार का फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता है? अर्जेंटीना ने। ये आपको फीफा वर्ल्ड कप के बारे में याद रखना है। गोल्डन बॉल, गोल्डन बूट, ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश की राजधानी ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल को अनिवार्य बनाया है? तो अभी जापान की राजधानी ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल को अनिवार्य बनाया है। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने समलैंगिक विवाह कानून पर हस्ताक्षर किए हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.